नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज हम बात करने के लिए आए हैं बिजली के पॉइंट्स के बारे में और ये वीडियो बड़ी इंटरेस्टिंग और बहुत ज़्यादा नॉलेजफुल वाली है आप सभी के लिए, क्योंकि दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि जो बिजली के पॉइंट्स है, जितने भी बिजली के पॉइंट्स है, चाहे आपका Switch Board हो, चाहे आपका पंखा हो, चाहे आपका बल्ब हो, चाहे आपका एसी हो, तो दोस्तों इन सभी चीज़ों की जो हाइट है प्रॉपर क्या होनी चाहिए आपके घर के अंदर। क्योंकि दोस्तों जब घर बनाते हैं ना हम, तो बहुत सारे लोगों को पता नहीं होता है कि इनकी प्रॉपर हाइट क्या होनी चाहिए। तो इस वीडियो में मैं आपको यही पता लगेगा कि आपको इन सभी चीज़ों की हाइट प्रॉपर क्या होनी चाहिए, क्योंकि दोस्तों ये हाइट बड़ा ही बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। काफ़ी बार क्या होता है कि अगर इनकी हाइट ढंग से नहीं रखे तो बच्चे आपका बल्ब का पॉइंट दबाते रहेंगे, पंखा का पॉइंट दबाते रहेंगे, ऐसे में स्विच बहुत जल्दी ख़राब हो सकता है। अगर वहीं पे अगर घर का घर की बेल है जो कि घर के बाहर से लोग बजाते हैं और घर को आपको पता लगता है घर के बाहर कोई आया है, उसको बजाते हैं, तो आपको उसका हाइट अगर आपने नीचे रख दिया तो वहाँ पे आपको बच्चे परेशान कर सकते हैं। जो भी बच्चे अपने घर के बाहर खेलते हैं वो बार बार आपको बेल बजा के जाएंगे और आप परेशान होंगे कि कोई आया है नहीं आया है। तो ऐसे में आपको प्रॉपर हाइट कितनी रखनी चाहिए इन सभी चीज़ों की, ये आपको पता लगेगा। मैं इन सब चीज़, सभी चीज़ों की जो हाइट बताने वाला हूँ दोस्तों, ये आपको फ्लोर फिनिशिंग लेवल से बताने वाला हूँ। आपका जिस भी चीज़ का फर्श हो वहाँ पे, चाहे आपने टाइल लगवा रखा हो अपने फर्श में, चाहे आपने पत्थर लगवा रखा हो या आपने सादा फर्श रखा हो, तो यहाँ फ्लोर फिनिशिंग लेवल से मैं आपको इन सभी चीज़ों की हाइट बताऊंगा। इसलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखते रहें, क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा नॉलेजफुल होने वाली है आप सभी के लिए। अब बात कर लेते हैं कि अगर हमारे चैनल पे आप नए हो ना, पहली बार वीडियो देख रहे हो, तो दोस्तों प्लीज़ हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट है, लाल का बटन है उसको दबा के सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। तो सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन बेल बजाना बिल्कुल भी ना भूलें। और दोस्तों प्लीज़ Instagram पे जाके फॉलो भी कर लो यार, वहाँ भी फॉलो करोगे तो मैं कुछ कुछ ना कुछ फोटोज़ वीडियोज डालता रहता हूँ वहाँ भी, जो कि आप सभी के लिए, हमारे परिवार के लिए, तो परिवार के लिए बहुत अच्छी नॉलेज होती है वहाँ पे भी। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं, सीधा पॉइंट पे आते हैं। सबसे पहले घर के बाहर से शुरू करते हैं। जब घर में एंट्री करते हैं, जो आप बेल लगाते हो तो उसमें बेल का जो स्विच है घर के बाहर, उसकी हाइट दोस्तों कितनी होनी चाहिए मिनिमम। उसकी हाइट दोस्तों मिनिमम आपको चार फुट होनी चाहिए, इससे नीचे नहीं होनी चाहिए। इससे नीचे अगर आप रखते हो तो आप परेशान हो सकते हो, बच्चे आपको बार बार बेल बजा के जा सकते हैं। इससे ऊपर रख सकते हो एक फुट और, बाकी थोड़ा बहुत ऊपर ऊपर कर सकते हो, नीचे मत कीजिए दोस्तों। ऊपर करेंगे पाँच फुट तक कर सकते हैं, इससे ज़्यादा हाइट मत दीजिए, पाँच फुट तक मिनिमम टू मिनिमम आप कर सकते हैं। ये हाइट आप रख सकते हैं बाहर के बेल का। अब इसके बाद होता है कि जो बेल है, बेल का बेल के अंदर जो स्पीकर लगता है घर के अंदर, जो कि आपको जिसको जिससे कि आवाज़ आती है आपको पता लगता है घर के बाहर कोई आया है, उस स्पीकर की हाइट कितनी होनी चाहिए अलार्म की। उस अलार्म की हाइट दोस्तों मिनिमम टू मिनिमम सात फुट होनी चाहिए। सात फुट से नीचे उसकी हाइट बिल्कुल भी नहीं होनी, नीचे नहीं होनी चाहिए। हाँ, उससे ऊंचा रखिए दोस्तों, उसको ऊंचा रखने में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन नीचा बिल्कुल भी मत रखिए। और ये ऐसी जगह पे होना चाहिए जहां को ये अगर ये एक बार कोई बजाए तो पूरे घर में ये ऑडिबल हो सबको।
सबको बहुत आराम से सुनाई दे जाए और पता लग जाए घर के बाहर कोई आया और आप तुरंत देख सकें। अब दोस्तों बाथरूम की तरफ आ जाते हैं। बाथरूम में आपका गीजर का पॉइंट है, ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है क्योंकि दोस्तों बाथरूम में गीजर की अक्सर आपको आवश्यकता होती है, खासकर ठंडियों में। तो दोस्तों ऐसे में गीजर का पॉइंट का की हाइट क्या होनी चाहिए? गीजर के पॉइंट की दोस्तों आपकी हाइट जो है वो आपका पाँच फुट, चार से पाँच फुट तक होनी चाहिए, इससे ज़्यादा भी आप रख सकते हो। लेकिन दोस्तों गीजर की हाइट जो है आपको, गीजर आपको कितने हाइट पे लगाना है, गीजर की हाइट आपको सात फुट पे लगानी है। इसी हाइट पे आपका लगभग लगभग शावर भी होता है, मगर आपका शावर से गीजर में एक अच्छा खासा गैप, अच्छा खासा डिस्टेंस होना चाहिए। अब बात कर लेते हैं दोस्तों मेन Switchboard की। जो आप घर में Switchboard लगाते हो जिससे पंखा, बल्ब जो भी है सब कुछ चले, तो उसकी हाइट क्या होनी चाहिए आपको? उसकी हाइट दोस्तों आपको चार से पाँच फीट तक होनी चाहिए, इससे नीचे नहीं रखना चाहिए। ये मिनिमम हाइट है दोस्तों, चार से पाँच फुट, इससे नीचे नहीं रख सकते हैं। बाकी आपके कंफर्ट के हिसाब से आप ऊपर नीचे कर सकते हैं। बहुत बार लोग दोस्तों ये जो मैं हाइट बताता हूँ या कुछ भी स्टैंडर्ड बताता हूँ, लोग इसको लक्ष्मण की लकीर मान लेते हैं, जो कि इससे आगे पीछे कुछ नहीं हो सकता। लेकिन दोस्तों काफ़ी बार अपना कंफर्टेबल देखा जाता है कि हम कितने में कंफर्टेबल हैं। बहुत सारे घर में लोगों की हाइट अच्छी खासी होती है, बहुत सारे लोगों में घर में हाइट छोटी होती है, तो उस हिसाब से अपने कंफर्ट के हिसाब से हाइट ऊपर नीचे आप वो भी कर सकते हैं। तो यहाँ मैंने जैसे बताया Switchboard की हाइट आप मिनिमम चार से पाँच फुट रख सकते हैं, ये स्टैंडर्ड है, बाकी आप अपने कंफर्ट के हिसाब से ऊपर नीचे कर सकते हैं। अब दोस्तों बात कर लेते हैं डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड की हाइट की। ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट है। डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड हाइट जो है आप कितने हाइट पर रखना चाहिए दोस्तों, इसमें आप छः से सात फुट, इससे नीचे बिल्कुल भी गलती से भी ना कीजिए। बाकी हाइट आप ऊपर नीचे कर सकते हैं, लेकिन डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड आपका पाँच से छः से सात फुट के बीच में होना चाहिए। इससे ऊपर रख लीजिए थोड़ा बहुत, नीचे मत रखिए, क्योंकि दोस्तों मेन डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड क्या होता है, जहां से कि आपको सारी सप्लाई आपके घर की जाती है। यहाँ एमसीबी लगा होता है, जो भी आपको कोई दिक्कत हुआ तो वो आप वहां से एमसीबी डाउन करके उस घर के, उस घर का जगह चीज़ में जो भी वायरिंग में प्रॉब्लम हो वो ठीक कर सकते हैं उस किसी भी कमरे में। तो एम वही डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड और डिस्ट्रीब्यूशन की बोर्ड की हाइट आपको हमेशा ध्यान रखनी है। डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड एक सबसे मेन पॉइंट है जब भी आपके घर में बिजली का कनेक्शन आपके कहीं भी लगता है तो। अब घर में जो आपका पावर पॉइंट है, मतलब जो पावर, पावर पॉइंट है, खासकर हम बेड के साथ में लगाते हैं या फिर टेबल के साथ में लगाते हैं, खासकर कंप्यूटर कंप्यूटर चलाने के लिए, वो पावर पॉइंट से काफ़ी काफ़ी जगह पॉइंट पावर पॉइंट दिए जाते हैं। तो ऐसे में उसकी हाइट कितनी होनी चाहिए दोस्तों, दो से ढाई फुट तक आप उसकी हाइट रख सकते हैं, इससे ज़्यादा मत रखिए, क्योंकि काफ़ी बार लोग बहुत ज़्यादा ऊपर बहुत ज़्यादा नीचे रख देते हैं तो ऑलमोस्ट वो Switchboard का काम करने लग जाता है। आप इसको दो से ढाई फुट से ज़्यादा मत रखिए। वहीं पे बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन होता है कि हम इसको बेड से कितनी दूरी पे रखें, क्योंकि दोस्तों बेड से भी अच्छे डिस्टेंस पे आपको रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर बेड के साथ में रखा है आपने तो वहाँ पे बिजली के पॉइंट्स में आपके हाथ सटने का, ये सब सटने का डर रहता है, करंट लगने का भी डर रहता है। तो ऐसे में बेड से अच्छा खासा डिस्टेंस आपका होना चाहिए। कितना डिस्टेंस आपको मिनिमम होना चाहिए? मिनिमम दो से ढाई फुट आपको एटलीस्ट आपका कम से कम होना चाहिए। इससे ज़्यादा रख लीजिए कोई दिक्कत नहीं, लेकिन कम से कम इतना मेंटेन कीजिए।
क्योंकि दोस्तों बहुत बार बेड के साथ में होता है, ऐसे में बच्चे खेलते हुए या फिर आपका सोते हुए हाइट बिजली के पॉइंट में चला गया तो आपको करंट लग सकता है बहुत ज़्यादा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं ट्यूबलाइट्स की। ट्यूबलाइट, बल्ब, CFL, कोई भी चीज़ हो इनमें से इनकी हाइट क्या होनी चाहिए। इसकी हाइट में भी बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न होता है कि इसकी हाइट क्या रखें। दोस्तों इसकी हाइट मिनिमम सात फुट है, इसके ऊपर आगे ऊपर नीचे कर सकते हैं। अब ऐसे में होता है कि छत से हम कितनी हाइट रखें। दोस्तों छत से आप दो फुट नीचे करके आप कहीं भी रख सकते हैं, उसके नीचे आगे ऊपर नीचे आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। छत से दो फुट का डिस्टेंस आपको मिनिमम टू मिनिमम होना चाहिए और ऐसे आपका एफ एफ एल से फिनिशिंग फ्लोर लेवल से आपका मिनिमम टू मिनिमम सात फुट होना चाहिए, इससे कम नहीं होना चाहिए दोस्तों, क्योंकि यही सारी चीज़ें होती हैं जो आगे चल के आपको घर में दिक्कतें देती हैं। अब दोस्तों टीवी के पॉइंट के पे आते हैं। अब तो दोस्तों बहुत ही कंफर्टेबल टीवीज आ गए हैं, आप इसको कहीं भी लगा सकते हैं, उस हिसाब से इसके पॉइंट्स भी होने चाहिए। जो एल सी डी टीवी आ गए हैं, एल ई डी टीवी आ गए हैं, तो इस हिसाब से इनके पॉइंट्स कहाँ पे लगाएं, कितने हाइट पे लगाएं, ये भी बड़ा कन्फ्यूजन रहता है। दोस्तों मैं यहाँ पे कहना चाहूँगा कि इनके पॉइंट्स आप अगर आप पहले डिसाइड करके लगाते हैं तो ज़्यादा बेटर है, क्योंकि काफ़ी बार अब दीवार के साथ ही लोग टीवी के पीछे पॉइंट दे देते हैं, टीवी के नीचे पॉइंट दे देते हैं, तो वो अपने कंफर्ट के हिसाब से इसको पॉइंट दे सकते हैं। लेकिन इसकी Standard Height दोस्तों कही जाती है तीन से साढ़े तीन फुट इसके बीच में दी जाती है। बाकी आपके लोग अपनी सुविधा के अनुसार इस हाइट को ऊपर नीचे कर सकते हैं। दोस्तों आपके घर में ड्रेसिंग टेबल है तो ऐसे में ड्रेसिंग टेबल में भी एक बल्ब लगता है और उस बल्ब की हाइट क्या हो, उस बल्ब की जो पावर पॉइंट है उसके लिए हाइट क्या होनी चाहिए, वो आपकी मिनिमम छः फुट होनी चाहिए। बाकी एज पर कंफर्ट आप ऊपर नीचे कर सकते हो। दूसरा आपका आ जाता है सीलिंग फैन। सीलिंग फैन की हाइट कितनी होनी चाहिए? सीलिंग फैन की हाइट आपकी साढ़े आठ फुट होनी चाहिए, इससे नीचे नहीं होनी चाहिए, क्योंकि दोस्तों काफ़ी बार लोग हाथ ऊपर करते हैं, अंगड़ाइयाँ लेते हैं, सो के उठे अंगड़ाइयाँ ले रहे हैं, ऐसे में अगर हाथ कम से कम फैन तक ना पहुंचे तो ऐसे में Standard Height आपका साढ़े आठ फुट है। साढ़े आठ से फुट से नीचे आपका फैन का हाइट नहीं होना चाहिए। जो आपका फिनिशिंग फ्लोर लेवल है और उससे जो पंखा घूमता है उस पंखे तक में का हाइट साढ़े आठ, आठ फुट होना चाहिए। जैसे कि आप अंगड़ाई लेते हुए सुबह उठ के या फिर कैसे भी हाथ ऊपर करते हो तो वो जो हाथ ऊपर है वो फैन में टच नहीं होना चाहिए किसी भी हालत में। लोग बाकी छत से कितनी दूरी पे होना चाहिए, ये डेढ़ फुट से लेकर के आप दो फुट तक इस बीच में डंडी आती है, इतना मिनिमम रख सकते हैं, डेढ़ फुट से लेकर दो फुट तक। ज़्यादा आपकी अगर छत की हाइट ज़्यादा है तो उस हिसाब से नीचे ऊपर वो आप कर सकते हैं। बाकी आ गई अब बात अब एसी की हाइट। एसी को आप छत से दो फुट डाउन करके कहीं भी लटका सकते हैं। बाकी आपका अगर आप कमरे की हाइट ज़्यादा है तो आप उसको ऊपर नीचे कर सकते हैं। तो मिनिमम हाइट इसकी आठ फुट सात फुट ये आपकी मिनिमम हाइट है। ये थोड़ी सी नॉलेजफुल वीडियो थी दोस्तों, कैसी लगी आपको वीडियो कमेंट बॉक्स में लिख के बताएं। अच्छी लगी तो लाइक करें, अच्छी नहीं लगी तो डिसलाइक करें, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। जल्दी मिलते हैं अगली और बहुत ज़्यादा नॉलेजफुल वीडियो में।